Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे Piroxicam Tablets के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में, साथ ही जानेंगे उसका डेली Dose क्या होता है, सीखेंगे उसके side effect, warning and contraindications को डिटेल में, और साथ ही उसके मार्केटेड फॉर्मुलेशंस के बारे में हम डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखे दवाइयों के बारे में, अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवाइयाँ उसमें यूज़ होती है, उनके यूज़ क्या होते हैं, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक वो भी अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर सरल भाषा में। तो अभी डाउनलोड करें अब PHARMAROCKS की जो एंड्रॉइड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, APPLE iPhone app है ऐप स्टोर पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर nine zero one six three one two zero two zero number पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो अब समझते हैं Piroxicam Tablet के बारे में। तो यह ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम non steroidal anti inflammatory drugs कहते हैं और शॉर्ट में उसको हम एन एस ए I D S के तौर पे जानते हैं। तो ये मेडिकेशन के पास टोटल तीन प्रॉपर्टीज है। तो पायरोक्सिकैम के पास एक एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी है कि जो दर्द निवारक के तौर पे काम करता है। दूसरा, उसके पास एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है कि जिससे वो हमारे बॉडी के अंदर आई सूजन को कम करता है। और तीसरी प्रॉपर्टी है एंटीपायरेटिक की, जिससे वो फीवर मतलब कि जो बुखार होता है उसको कम करता है। और ये मेडिकेशन कैसे काम करेगी, तो जो प्रोस्टाग्लैंडिन का जो सिंथेसिस होता है हमारी बॉडी के अंदर, तो उसकी एक्टिविटी को इनहिबिट करके ये मेडिकेशन अपना काम करती है। तो यहाँ पे उसके मैकेनिज्म आप समझो तो फार्माकोलॉजिकली हम देखें तो ये एक नॉन सिलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर कहा जाता है। कॉक्स मतलब कि, अ, साइक्लोऑक्सीजनेस एंजाइम। तो ये जो साइक्लोऑक्सीजनेस एंजाइम का रोल क्या होता है वो आप यहाँ पे अच्छे से समझिए। तो बाजू के डायग्राम में मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पे आप देखो ये कॉक्स वन एंजाइम है और ये कॉक्स टू एंजाइम है। तो जो अराचिडोनिक एसिड जो प्रोड्यूस होता है वो आगे जाके, अ, कॉक्स जो एंजाइम से उसको यूटिलाइज करके प्रोस्टाग्लैंडिन्स बनाता है कि यहाँ पे आप देखो ये प्रोस्टाग्लैंडिन का सिंथेसिस हो रहा है। तो प्रोस्टाग्लैंडिन क्या है, तो एक ऐसा मेडिएटर है, ऐसा एक केमिकल है कि जो रिस्पॉन्सिबल बनता है पेन के लिए। मतलब कि जिस जगह पे समझो कि कोई आपको इंजरी हुई है या फिर कोई भाग आपका डैमेज हुआ है या फिर किसी सर्जरी के बाद, किसी ऑपरेशन के बाद आपको किसी जगह पे इंजर या फिर डैमेज है तो वहाँ पे ये प्रोस्टाग्लैंडिन्स रिलीज हो गई और प्रोस्टाग्लैंडिन्स जब रिलीज होता है तो वो वहाँ पे दर्द जो है वो प्रोड्यूस करता है। और जहाँ पे आप देखो कि पेन का मीडिएटर बनता है, साथों साथ इन्फ्लेमेशन मतलब कि ये सूजन करवाता है उस जगह पे, और जब आपको दर्द भी हो और सूजन भी हो तो बुखार जो है वो आता है। तो ये तीन कंडीशन प्रोड्यूस हो जाती है कि जब ये प्रोस्टाग्लैंडिन जो है वो प्रोड्यूस होता है। साथों साथ जो जीआई और जो ट्रैक होता है उसका उसका म्यूकोजल जो है उसका प्रोट्रैक्शन करवाता है, हीमोस्टेसिस या जैसी कंडीशन प्रोड्यूस करता है। तो मेनली जब आप ये मेडिकेशन खाते हैं पायरोक्सिकेम, तो ये पायरोक्सिकेम क्या करता है, ये जो एंजाइम्स है कि यहाँ पे आप देखो कि ये जो कॉक्स एंजाइम है और ये कॉक्स टू एंजाइम है, तो उसकी एक्टिविटी को ये मेडिकेशन जो है वो कम्प्लीटली इनहिबिट कर देते हैं। मतलब कि जो कॉक्स एंजाइम जो है वो इनहिबिट हो जाते हैं और उनकी एक्टिविटी को ब्लॉक कर देते हैं, कि जिससे क्या होगा कि भले अराचिडोनिक यहाँ पे प्रेजेंट है पर ये कॉक्स एंजाइम नहीं होगा तो आगे जाके ये प्रोस्टाग्लैंडिन का सिंथेसिस नहीं होगा, जिससे ये मेडिकेशन क्या करती है, प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को ही इनहिबिट कर देती है, कि जिससे प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं होगा तो आगे जाके ये उसकी कोई भी इफेक्ट आपको नहीं मिलेगी। जो दर्द हो रहा था वो कम हो जाएगा, सूजन थी वो कम हो जाएगी, और जो फीवर मतलब कि आपको जो बुखार आ जाता है वो भी कम हो जाता है। तो इस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है। तो उसके वर्किंग के बारे में हम समझे तो ये मेडिकेशन वर्क करती है एज अ एनाल्जेसिक, मतलब कि पेन किलर के तौर पे ये काम करता है। फिर एंटीपायरेटिक मतलब कि बुखार को कम करता है, फीवर को कम करता है, और एंटी इन्फ्लेमेटरी मतलब कि ये मेडिकेशन जो है हमारी बॉडी के अंदर जो सूजन हो जाती है उसको कम करती है। तो आप समझते हैं उसके डेली Dose के बारे में। तो ये मेडिकेशन का जो डेली Dose ये रहेगा कि 20 मिलीग्राम बीडी, मतलब कि दिन में दो बार जो है वो आप जब ट्रीटमेंट स्टार्ट होती है तो दिन में दो बार पेशेंट ये लेता है 20 मिलीग्राम जितना पहले दो दिन के लिए। मतलब कि इस तरह से आप अच्छे से समझिए कि समझिए कि डे वन है आपका, तो डे वन को आप जो है वो टोटल ये मेडिकेशंस के जो है वो दो टैबलेट खाते हैं और 20 मिलीग्राम जो है वो आप दिन में दो बार लेते हैं कि, और वो भी एटलीस्ट ट्वेल्व आवर के टाइम इंटरवल पे, कि 12 घंटे के टाइम इंटरवल पे ये मेडिकेशन जो है वो पेशेंट दो बार लेता है डे वन को। उसी तरह से डे टू को भी आप उसका सेम Dose जो है वो रिपीट करते हैं, बट तीसरे दिन से सिर्फ दिन में एक ही बार ये मेडिकेशन खानी है ट्वेंटी एम जी ओ डी। मतलब कि पहले दो दिन आप जो है वो 40 मिलीग्राम जितना पर डे ले सकते हैं और उसके बाद 20 मिलीग्राम जितना पर डे। मतलब कि सिंपली ये जो अनकोटेड टैबलेट्स आते हैं, जो डिस्पर्सिबल टैबलेट आते हैं कि जो जल्दी से घुल जाते हैं पानी के अंदर और उसकी फास्ट एक्शन देते हैं, तो शुरुआत के दो दिन आप ये टैबलेट जो है वो इस तरह से लेते हैं कि ट्वेंटी मिलीग्राम को जो है वो दिन में दो बार लेते हैं और डे वन को, फिर डे टू को भी आप ट्वेंटी मिलीग्राम जो है वो दिन में और दो बार बीडी के तौर पे लेते हैं और तीसरे दिन से आप जो है वो twenty milligram once a day से ही लेंगे, because ये मेडिकेशंस लंबे समय तक लेने से, उसके हायर Dose में लेने से कुछ Side effects हो सकती है, तो ये कंडीशन उसके Dose के अंदर आपको ध्यान रखनी है। तो यहाँ पे उसका लेबल भी आप देख लो कि अनकोटेड टैबलेट रहते हैं, डिस्पर्सिबल रहते हैं। ये जो इसका एक पॉपुलर ब्रांड नेम है वो है डोलोनेक्स करके, कि जिसके मैन्युफैक्चर आप यहाँ पे देखते हो कि फाइज़र जो उसके मैन्युफैक्चर है। और यहाँ पे लिखा है कि उसका जो स्टोरेज कंडीशन ये है कि स्टोर करनी है आपको उसको और ड्राई प्लेस के आपको अच्छे से उसको स्टोर करके रखना है और टेम्परेचर 40 डिग्री से ऊपर जो है वो नहीं जाना चाहिए और 20 मिलीग्राम जितना मेडिकेशंस रहती है एक टैबलेट के अंदर। और साथ ही यहाँ पे लिखा है कि disperse the tablet in boiled and cool water, कि आप ये टैबलेट को पानी के अंदर डाल सकते हैं और उसके बाद जो पानी होता है उसको तुरंत ही आपको लेना होता है। तो बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता कि ये डीटी टैबलेट किस तरह से Use करनी है। डीटी मतलब कि डिस्पर्सिबल टैबलेट की जब भी आप ये टैबलेट को लेते हैं तो साथ में समझो कि आपके पास ये पानी भरा हुआ ग्लास है, तो ये ग्लास के अंदर आप ये टैबलेट को जो है वो डालते हैं और थोड़ी ही दिनों मिनट में ये टैबलेट जो है वो अच्छे से जो है वो घुल जाती है और वो जो पानी तैयार होता है वो पानी जो है वो आपको पीना होता है। तो आप जो है वो ठंडा पानी भी ले सकते हैं या फिर थोड़ा सा गुनगुना पानी भी ले सकते हैं जिसके अंदर ये टैबलेट डालने से जल्दी से वो वहाँ पे जो है वो घुल जाती है, डिज़ोल्व हो जाती है और फिर जो पानी तैयार होता है वो आप जो है वो ले सकते हैं। दूसरा एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन आप देखो तो मैनकाइंड फार्मा भी उसको बनाती है और उन्होंने इसका ब्रांड नेम दिया है DOLOFORCE-DT करके उसका नाम दिया है। डीटी मतलब कि डिस्पर्सिबल टैबलेट, तो ये भी डिस्पर्सिबल टैबलेट के फॉर्म में ही अवेलेबल है। कुछ माउथ डिसॉल्विंग टैबलेट भी अवेलेबल है एमडीटी, कि जो आपके ओरल कैविटी में ही आप रखते हैं और वहाँ पे वो आपके माउथ में ही घुल जाती है। तो इस तरह से ये टैबलेट के अलग अलग वर्जन है। तो अब समझते हैं उसके basic use के बारे में। तो सबसे पहले कि अगर आपको बुखार है और साथ ही साथ आपका बदन दर्द कर रहा है, बॉडी पेन की जो हम कंडीशन कहते हैं, तो उसमें भी आप ये मेडिकेशन को खा सकते हैं। फिर दूसरी मेडिकल कंडीशंस की जिसको हम कहते हैं रूमेटॉइड आर्थराइटिस, जो गठिया रोग कहा जाता है, तो उसमें भी आप ये मेडिकेशन को ले सकते हैं। Because आप गठिया रोग के अंदर देखो तो एक तो वहाँ पे पेन होता है पेशेंट को काफ़ी, साथ ही साथ वहाँ पे जो है वो स्वेलिंग होती है, मतलब कि सूजन हो जाती है, तो वो कंडीशन भी ये मेडिकेशन ट्रीट करती है। और तीसरा, कई बार पेशेंट को जो है वो फीवर भी आता है उसके कारण, तो ये तीनों कंडीशन को ट्रीट करने के लिए आप रूमेटॉइड आर्थराइटिस में भी उसको खा सकते हैं। सेम ऑस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन, एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस की कंडीशन, फिर जो शॉर्ट टर्म पेन होते हैं हमारी बॉडी के अंदर उसमें भी आप खा सकते हैं। मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स के दौरान, डेंटल पेन कि अगर आपको दांत में दर्द हो रहा है तो उसमें भी ये मेडिकेशन खा सकते हैं। और जो जोड़ों का दर्द होता है, जॉइंट पेन, उसमें भी ये मेडिकेशन जो है वो काफ़ी यूज़फुल साबित होती है। दूसरे कुछ उसके यूज़ देखें तो एक पॉपुलर पेन किलर के तौर पे ये काम करता है, दर्द निवारक के तौर पे काम करता है। बहुत सारे अलग अलग पेन, जैसे कि आपके समझो कि दांत के दर्द हो रहा है, आपके दांत में दर्द हो रहा है, बॉडी मतलब कि बदन दर्द कर रहा है, फिर आपके मसल्स के अंदर भी दर्द हो रहा है आपको, तो भी आप ये मेडिकेशन खा सकते हैं। बुखार के दौरान जो मेडिकल कंडीशन होती है उसमें भी ये आप टैबलेट खा सकते हैं। फिर कई बार क्या होता है कि किसी इंजरी के कारण बोन फ्रैक्चर हो जाते हैं, हड्डियाँ जो टूटने की जो हम बात करते हैं, तो अगर हड्डी आपकी टूटी हुई है और उसके कारण आपको दर्द हो रहा है, वहाँ पे सूजन हो रही है, काफ़ी पेन हो रहा है, तो उस वक्त भी ये मेडिकेशन खा सकते हैं। या फिर जो मसल्स क्रैम्प्स हो जाते हैं उसमें भी पेशेंट ये मेडिकेशंस को खा सकते हैं। फिर कुछ ऐसी कंडीशंस की जिसमें सूजन होता है, पेन होता है, दर्द होता है, कि जो हमने आर्थराइटिस की कंडीशन के, इसमें भी ये लोग ये मेडिकेशन को खा सकते हैं। Side effects की हम बात करें तो पहले हम डिस्कस करेंगे कुछ उसके कॉमन साइड इफेक्ट की, जो कुछ नॉर्मल साइड इफेक्ट होती है, जैसे कि और ये मेडिकेशन लेने के बाद कुछ लोगों को वॉमिटिंग जैसा फील होता है, मतलब कि उल्टी हो जाती है, पेट में दर्द होता है, और फिर जी मचलता है, इनडाइजेशन जैसा वो फील करते हैं कि जो अच्छे से स्टमक में खाना डाइजेशन अच्छे से ना हुआ हो वैसा फील करना, और दस्त हो जाते हैं कुछ लोगों को, सीने में जलन जैसी कंडीशन होती है कि जिसको हार्ट बर्न कहते हैं, और कुछ लोगों को लॉस ऑफ एपेटाइट, मतलब कि अपना पसंदीदा खाना सामने होने के बावजूद भी उनको भूख नहीं लगती। तो ये कुछ माइनर साइड इफेक्ट जो हम कह सकते हैं वो डेवलप होती है Piroxicam Tablet के कारण। अब बात करते हैं उसके सीरियस साइड इफेक्ट की। सीरियस साइड इफेक्ट कैसे कि अगर आप ये मेडिकेशंस बहुत ही लंबे समय तक खाते हैं या फिर दूसरी कंडीशन की अगर आप उसको हाई Dose में खाते हैं, तो ऐसे कंडीशन में कुछ Side effects डेवलप होते हैं कि हाई Dose है प्लस लॉन्ग टाइम तक ये मेडिकेशन आप Use करते हैं तो ऐसे कुछ साइड इफेक्ट जैसे कि आपके हार्ट बीट्स जो है वो इरेगुलर हो सकते हैं। किस तरह से जब आप आपका ईसीजी निकालोगे तो हार्ट बीट्स का जो ईसीजी है वो एबनॉर्मल आ सकता है। हार्ट अटैक जैसे कुछ सीरियस Side effects होते हैं। ब्लड प्रेशर जो है वो आपका ये काफ़ी बढ़ा सकता है, हाई ब्लड प्रेशर के कॉम्प्लिकेशंस देखे जा सकते हैं। स्वेलिंग मतलब कि बॉडी के अंदर ईडीमा मतलब कि सूजन आ सकती है, कि जैसे हमने देखा कि ये एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशन है, बट जब उसका प्रॉपर Dose होता है तब तक ही ये मेडिकेशन एंटी इन्फ्लेमेटरी के तौर पे काम करेगी, बट जब आप उसको Dose के बजाय हाई Dose में Use करते हैं तो ये कुछ कॉम्प्लिकेशंस आपको देखने को मिलती है, जैसे कि चेस्ट पेन भी हो सकता है कि जिसको हम एंजाइना कहते हैं, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग हो सकती है, उसके अलावा गैस्ट्रिक अल्सर करवा सकते हैं ये मेडिकेशन, और लीवर डैमेज मतलब कि आपके पेट में अल्सर हो सकता है। फिर जो हमारा पाचन तंत्र है तो वो ट्रैक के अंदर ब्लीडिंग मतलब कि खून आ सकता है आपको जीआई ट्रैक के अंदर, लीवर आपका डैमेज हो सकता है। तो ये है उस, उसकी कुछ सीरियस साइड इफेक्ट। तो अगर आप कोई भी ऐसे साइड इफेक्ट नोटिस करते हैं अपने अंदर तो तुरंत ये मेडिकेशन लेना बंद कर देनी चाहिए। कॉन्ट्राइंडिकेशंस देखें तो किन लोगों को ये मेडिकेशंस नहीं खाई खानी, तो अगर आपको एलर्जी है non steroidal anti inflammatory drugs की, आइकेमिक हार्ट डिसीज के आप पेशेंट है, पेरिफेरल आर्टरी डिसीज या फिर कार्डियोवास्कुलर डिसीज मतलब कि जो ब्लड रिलेटेड, हार्ट रिलेटेड और जो ब्लड वेसल्स जो होती है हमारी उनके रिलेटेड आपकी बीमारी है, जैसे कि आपको आ, ऐसी कंडीशन है कि आपके जो आर्टरीज होती है उसमें समझे कि फैट डिपॉजिट हुआ है या फिर पेप्टिक अल्सर की कंडीशन है, लीवर या फिर किडनी आपके ख़राब है, फिर बच्चों में उसको Use ना करें और प्रेगनेंसी के दौरान भी ये मेडिकेशन को Use ना करें बिकॉज उससे कुछ सीरियस कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। अब उसके कुछ हम ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस देखें तो पायरोक्सिकैम का कॉम्बिनेशन कभी भी आइबुप्रोफेन के साथ ना करें। तो ये दोनों के जो कॉम्बिनेशन कि अगर आप ये दोनों कॉम्बिनेशन में Use करते हैं तभी भी उसको कॉम्बिनेशन में ना करें। उसी तरह से नेप्रोक्सेन के साथ कॉम्बिनेशन ना करें, एस्पिरिन के साथ उसका कॉम्बिनेशन ना बनाएं, और डुलोक्सेटिन है, मेटोप्रोलोल है, atenolol, lisinopril, warfarin, celecoxib, prednisone, meloxicam and sertraline. तो ये जो मेडिकेशन यहाँ पे लिस्टेड है इनके साथ इसकी ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस होती है। तो कभी भी पायरोक्सिकैम का कॉम्बिनेशन ये मेडिकेशंस के साथ आपको जो है वो नहीं करना है, तो ये खास आप ध्यान रखें। तो ऐसे सीखे दवाइयों के बारे में, उनके बेसिक यूज़, उनके Dose के बारे में, side effects, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सीखे सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से या फिर 9016312020 पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर ये नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। Good luck and all the best.